Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हिंदी के 50 महत्वपूर्ण सवाल को देखेंगे और ये सवाल है जो फ्रेंड्स चैप्टर आपका हिंदी भाषा का उद्भव और विकास से लिया गया है। तो देखिए, इससे 100 महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आप लोग को कराने वाला हूं, लेकिन फ्रेंड्स आज के वीडियो में 50 प्रश्न देखेंगे, बाकी शेष जो बचे हुए प्रश्न है उसको नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए आपका जो बिहार पुलिस फायरमैन है और उत्पाद पुलिस है फ्रेंड्स, उसके सिलेबस के अनुसार से मैं आपको जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा रहा हूँ, हिंदी का भी करवा रहा हूँ फ्रेंड्स, मैथ और अंग्रेजी का जो प्रैक्टिस सेट फ्रेंड्स भी आप उसका भी जल्द मैं आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज 50 महत्वपूर्ण सवाल हिंदी भाषा का उद्भव और विकास से देख लेते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। गेस करते चलिएगा फ्रेंड्स। आज का पहला सवाल, देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? ठीक है फ्रेंड्स, हम लोग जो हिंदी लिखते हैं कौन सा लिपि में लिखते हैं? देवनागरी लिपि में लिखते हैं। तो देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? पहला का correct answer option number B हुआ, ब्राह्मी लिपि से हुआ है। दूसरा नंबर सवाल आपका है, सिंधी लिपि का विकास हुआ है। तो जो सिंधी लिपि है फ्रेंड्स, इसका विकास किससे हुआ है? तो सिंधी लिपि का विकास जो हुआ है आपका फारसी से हुआ है। दो का correct answer option number B हो जाएगा। तीसरा नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, तीसरा नंबर सवाल आपका है, प्राचीन देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। ठीक है, प्राचीन देवनागरी लिपि का कह रहा है। अभी जो था फ्रेंड्स आपका देवनागरी लिपि सिर्फ रहेगा तो ब्राह्मी हो जाएगा, लेकिन प्राचीन देवनागरी रहेगा फ्रेंड्स तो इसका करेक्ट आंसर होगा कुटिल लिपि से होगा। ठीक है, तीन का जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए ये सब प्रश्न आपको एप्लीकेशन पर भी मिल जाएगा फ्रेंड्स, टाइप क्या हुआ रहेगा उसका भी प्रैक्टिस सेट मैं उसमें डाल रहा हूँ हिंदी का। तो अभी ज़्यादा समय एप्लीकेशन पे चला जाता है इसलिए लाइव क्लास नहीं आ रहा हूँ, और आपका एप्लीकेशन जैसे ही पब्लिश हो जाएगा फ्रेंड्स उसके बाद लाइव क्लास में लगातार एग्जाम तक रहूँगा आप लोग के साथ। तो तीन नंबर सवाल है, प्राचीन देवनागरी लिपि का विकास हुआ है तो कुटिल लिपि से, सिर्फ देवनागरी लिपि का रहेगा विकास फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग ने देखा ब्राह्मी लिपि से हुआ है, लेकिन प्राचीन देवनागरी रहेगा तो कुटिल लिपि इसका करेक्ट आंसर होगा। चौथा नंबर सवाल आपका है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये V V I G K G S सब जगह आपको देखने को क्वेश्चन मिलेगा। गेस कीजिएगा, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। तो चार का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? चार का हो जाएगा आपका अनुच्छेद 343 में वर्णित है। संविधान के भाग में देखा जाए फ्रेंड्स तो भाग 17, ये भी याद रखिए, संविधान के भाग 17 के अनुच्छेद 343 के वन में है, इसमें 343 के वन में है के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि क्या होगी? देवनागरी होगी। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल यह है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो संविधान के भाग पूछेगा तो सत्रहवां अनुच्छेद 343 में वर्णित है। चौथा पांचवा नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स, पांचवा नंबर सवाल आपका है, पांचवा नंबर सवाल है, भारत में हिंदी को संविधान की किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया गया है? पांच का करेक्ट आंसर तो ये हो जाएगा फ्रेंड्स किस धारा, तो धारा 343 का वन के तहत घोषित किया गया। भारत में हिंदी को संविधान की किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया गया है? तो correct answer option number A हो जाएगा धारा 343 का वन। छठा नंबर सवाल को देखें कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को संघ की राजभाषा का दर्जा मिला है? छह का, तो वही क्वेश्चन देखिए घुमा फिरा करके पूछा जाता है फ्रेंड्स। देखिए तीन तरह से पूछा गया है, इसका भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 343 हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर सवाल से देखते हैं। सात नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स कि संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? देखिए फ्रेंड्स वही क्वेश्चन को कितना बार घुमा फिरा के पूछा गया है, तो इसका भी क्या होगा करेक्ट आंसर? अनुच्छेद 343 होगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका कि स-, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है ये, गेस करिए। तो किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? तो आठ का correct answer option number C हो जाएगा, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए हम लोग चौदह सितंबर को प्रत्येक वर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। इसमें दो सवाल है, दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? तो आठ का correct answer option number C होगा, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास। चौदह सितंबर को ही हम लोग क्या करते हैं, प्रत्येक वर्ष हिंदी दिवस मनाते हैं, ये भी याद रखिएगा। आठ का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नौ नंबर सवाल देखिए, भारत की राज्य भाषा क्या है? भारत की राजभाषा क्या है? तो भारत की राजभाषा आपका हिंदी, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दस नंबर सवाल को देखिए, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में है जो किसका वर्णन है फ्रेंड्स, तो हिंदी भाषा के विकास संबंधित निर्देश दिया गया है। क्वेश्चन को उलट करके भी पूछा जाता है फ्रेंड्स, किस तरह से पूछा जाएगा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास से संबंधित निर्देश दिया गया है। <clears throat> Sorry, तो आपका <clears throat> sorry संविधान तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन हो जाएगा। क्वेश्चन घुमा करके पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि हिंदी भाषा के विकास संबंधित निर्देश संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में। यही क्वेश्चन को घुमा करके पूछा यहाँ पे कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किसका वर्णन है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर सवाल को देखिए, ग्यारह नंबर सवाल आपका है, नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक कौन थे? नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक कौन थे? तो ग्यारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक काका कालेलकर। ठीक है, नागरी लिपि सुधार समिति। ऐसे भी पूछा जाता है फ्रेंड्स कि काका कालेलकर समिति जो किससे संबंधित है, तो काका कालेलकर समिति जो आपका है फ्रेंड्स आपका नागरी लिपि सुधार समिति, नागरी लिपि से संबंधित है। तो काका काल कालेलकर याद रखिएगा, ठीक है, काका कालेलकर। ग्यारह का करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। बारह नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया था? बारह का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया था? बारह का correct answer option number C होगा, सुनीता कुमार चटर्जी ने। ठीक है, किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया था? तो ये कौन थे फ्रेंड्स आपका? सुनीता कुमार चटर्जी, यानी बारह का correct answer option number C हो जाएगा। तेरह नंबर सवाल देखिए, तेरह नंबर सवाल आपका है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित लिपि सुधार परिषद की अट्ठाईस उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तेरह का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने की थी। चौदह नंबर सवाल है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे? चौदह का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फ्रेंड्स, आचार्य नरेंद्र देव थे। कौन थे? आचार्य नरेंद्र देव। पंद्रह पंद्रह नंबर सवाल को देखिए, भाषा की अति महत्वपूर्ण प्रकार्य है, बहुत अच्छा सवाल है। तो पंद्रह का correct answer option number B होगा, संप्रेषण हो जाएगा। ठीक है, भाषा है जो क्या है फ्रेंड्स आपका संप्रेषण का साधन है, संप्रेषण का जो कम्युनिकेशन का साधन है जो क्या है, लैंग्वेज भाषा ही तो है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से पूछा जा सकता है, संप्रेषण भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार्य है। ठीक है, सोलह नंबर सवाल को देखिए कि भाषा केवल अभिव्यक्त का माध्यम ही नहीं बल्कि स्वयं से, यहाँ पर क्या हो जाएगा सोलह का, तो सोलह का हो जाएगा बातचीत का माध्यम है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा जो आपका इसमें आज हम लोग पचास प्रश्न कर रहे हैं फ्रेंड्स, इसका पार्ट टू कल मैं अपलोड करूंगा, तो टोटल आपका हिंदी भाषा के उद्भव और विकास से सौ प्रश्न हो जाएंगे। तो आज हम लोग पचास प्रश्न ही डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, भाषा केवल अभिव्यक्त का माध्यम ही नहीं बल्कि स्वयं से क्या बातचीत का माध्यम है। सोलह का correct answer option number B हो जाएगा। सत्रह नंबर सवाल देखिए, भाषा सभी विषयों के खाली स्थान में है, तो सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए जो भाषा है जो सभी विषयों के कहाँ है, सेंटर में यानी केंद्र में, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रह का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अठारह नंबर सवाल आपका है, वाइगोत्स्की ने भाषा विकास का परिक्षेप प्रस्तुत किया था, तो अठारह का करेक्ट आंसर ए होगा, सामाजिक सांस्कृतिक। वाइगोत्स्की ने भाषा विकास का सामाजिक सांस्कृतिक परिक्षेप, परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया था। तो अठारह का correct answer option number A होगा, किसका परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया था, तो सामाजिक सांस्कृतिक का। उन्नीस नंबर, भाषा और लिपि के बीच में क्या होता है, चलिए उन्नीस का गेस करिए। तो देखिए भाषा और लिपि के बीच में कोई निश्चित संबंध नहीं होता है। ठीक है, भाषा और लिपि के बीच में देखा जाए तो कोई निश्चित संबंध नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स की भाषा और लिपि में, तो देखिए ऑप्शन भी दिया, एक तार्किक संबंध होता है, कोई संबंध होता ही नहीं है। ठीक है, फिर यहाँ पर है एक निश्चित संबंध होता है। तो देखिए यहाँ सब ऑप्शन उसी तरह से दिया हुआ है, तो ध्यान रखिए भाषा और लिपि के बीच में ऐसा नहीं कि संबंध होता है लेकिन कोई निश्चित संबंध नहीं होता है। ठीक है, निश्चित संबंध नहीं होता है, सर्टेन रिलेशन नहीं होता है। तो उन्नीस का correct answer option number A हो जाएगा। छत्तीस नंबर सॉरी बीस नंबर सवाल देखिए, छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? छत्तीसगढ़ी जो किस भाषा की बोली है? तो बीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। छत्तीसगढ़ी जो आपका पूर्वी हिंदी का बोली है, तो बीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। इक्कीस नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो पूर्वी बोली के अंतर्गत कौन सी नहीं आती है? इक्कीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B Magahi. ठीक है, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन बोलियां मुख्य रूप से आती है फ्रेंड्स, कौन कौन पहले ही बता चुका हूँ। तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत तीन बोलियां जैसे अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी आती है। ये मगही बोली है जो फ्रेंड्स आपका बिहारी हिंदी की बोली है। ठीक है, मगही बोली है जो किसका है? तो बिहारी हिंदी का बोली है, ना कि आपका पूर्वी हिंदी का है। अगला सवाल है फ्रेंड्स, उ हमा उ हमरा के खेल ही ना देत रहे कहाँ की बोली है? इस तरह से कहाँ बोला जाता है फ्रेंड्स बाईस का? तो देखिए फ्रेंड्स, वो हमरा के खेल ही ना देत रहे भोजपुरी बोली का भाषा भोजपुरी का है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाईस का। तेईस नंबर सवाल, ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए ब्रज भाषा का विकास है जो शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ, इसलिए correct answer option number A हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल को देखिए, इलाहाबाद में बोली जाने वाली बोली है, इलाहाबाद में बोली जाने वाली बोली कौन है? तो चौबीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी, इलाहाबाद में अवधी बोली बोली जाती है। पच्चीस नंबर सवाल देखिए, कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है पच्चीस का। तो कन्नड़ का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो पच्चीस का करेक्ट आंसर होगा ये द्रविड़ भाषा परिवार से रिलेटेड है। कन्नड़ है का संबंध द्रविड़ भाषा परिवार से संबंधित है, इसलिए correct answer option number B हो जाएगा। छब्बीस नंबर, हड़ौती बोली है, ये हड़ौती बोली कहाँ बोली जाती है फ्रेंड्स? तो हड़ौती है जो पूर्वी राजस्थान में बोली जाती है, इसलिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर छब्बीस का बी हो जाएगा। हड़ौती बोली पूर्वी राजस्थान में बोली जाती है। गाजीपुर में बोली जाने वाली प्रमुख बोली क्या है? सत्ताईस का करेक्ट आंसर होगा भोजपुरी बोली जाती है गाजीपुर में। तो सत्ताईस का correct answer option number B हो जाएगा। गाजीपुर में बोली जाने वाली प्रमुख बोली भोजपुरी है। अट्ठाईस नंबर, किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा गया है? तो किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा गया है? अट्ठाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number Varanasi correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती है? ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भी भी आई सवाल कर सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, जो आंचलिक रचनाएं होती है वो मुख्य रूप से देखा जाए फ्रेंड्स तो आपका कोई क्षेत्र विशेष से संबंधित होती है, इसलिए correct answer option number B होगा। आंचलिक रचनाएं विशेष क्षेत्र से संबंधित होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इन रचनाओं जो आंचलिक रचनाओं में क्षेत्र विशेष की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक एवं धार्मिक जीवन के साथ साथ बोली, संस्कृति आदि का वर्णन होता है, वही आंचलिक आपका रचनाएं होते हैं। तो किसी पार्टिकुलर एरिया क्षेत्र से रिलेटेड होता है आंचलिक रचनाएं। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई? ये भी बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई? तो इसका correct answer option number B Shauraseni से हुई है। इसका करेक्ट आंसर बी। इकतीस नंबर सवाल, हिंदी की आदि जननी क्या है? चलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हिंदी का जननी किसे मानते हैं आप फ्रेंड्स? आप लोग को पता होगा मेरे ख्याल से। इकतीस का करेक्ट आंसर आदि जननी माना जाएगा किसको? तो संस्कृत भाषा को माना जाता है। इकतीस का करेक्ट आंसर बी।
ऑप्शन में प्राकृतिक पाली अपभ्रंश भी दिया है फ्रेंड्स, लेकिन करेक्ट आंसर इकतीस का बी होगा, हिंदी का आदि जननी संस्कृत है। अगला सवाल देखते हैं, भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता कब प्रदान की गई? वही क्वेश्चन को फिर से घुमा करके यहाँ पर पूछा गया है फ्रेंड्स। तो भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता है जो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को आपको प्राप्त प्रदान की गई है, इसलिए 14 सितंबर को हम लोग भारत में राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। चलिए अगला तैंतीस नंबर सवाल को देखते हैं। तैंतीस नंबर सवाल आपका है कि भारतीय संविधान में किस भाषा को राज्य भाषा का रूप में स्वीकार किया गया है? तो तैंतीस का करेक्ट आंसर आपका हिंदी हो जाएगा। चौंतीस नंबर सवाल, भारत के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया था? भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया था? तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आपका राजा राम मोहन राय, जिन्होंने आपका ब्रह्म समाज की स्थापना किया है, ठीक है। राजा राम मोहन जिन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना किया है, उन्होंने ही सर्वप्रथम भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का सुझाव दिया था। तो चौंतीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा फ्रेंड्स। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? वही क्वेश्चन आ गया फ्रेंड्स, अभी हम लोग देख रहे थे। तो चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, छत्तीस नंबर, किस बोली में ने प्रसर्ग लगाया जाता है? कौन सा बोली है जिसमें ने प्रसर्ग लगाया जाता है? तो छत्तीस का correct answer option number C, खड़ी बोली में लगाया जाता है, ठीक है। खड़ी बोली में कर्ता कारक के लिए ने प्रसर्ग का लगाया जाता है। इसे मैंने कहा, ठीक है, उसने कहा, हमने कहा होता है ना, तो इसमें खड़ी बोली होता है उसी में। हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? हिंदी भाषा में टोटल कितनी बोलियां हैं फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर सी इसका अठारह करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हिंदी भाषा में कुल है जो मतलब मान्यता प्राप्त कर सकते हैं अठारह बोलियां हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें जैसे कुछ उदाहरण जैसे पश्चिमी हिंदी हो गया फ्रेंड्स, पश्चिमी हिंदी हो गया, पूर्वी हिंदी हो गया, ठीक है। इसी तरह से फिर भी अब जैसे पश्चिमी हिंदी में आपका हो जाता है खड़ी ब्रज बोली, खड़ी बोली, इस तरह से पूर्वी हिंदी में अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, उसके बाद में बिहारी में हो जाता है फ्रेंड्स मगही वगैरह। तो इस तरह से टोटल देखा जाए तो आपका अठारह बोलियाँ टोटल है। तो याद रखिएगा हिंदी भाषा में कुल कितनी बोलियाँ हैं, तो आपका अठारह। अगला सवाल को देखते हैं, सैंतीस का सी, अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से किस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने के लिए किया जाता है? तो देखिए अड़तीस का आपका मॉरिशस, नाम सुने होंगे फ्रेंड्स, मॉरिशस में बहुत बार आपका भोजपुरी भी वहाँ बहुत बोली जाती है। तो मॉरिशस में है जो हिंदी लिखने और हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने और बोलने में किया जाता है मॉरिशस में। उनचालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत भाषा के उद्भव और विकास से संबंधित है? तो उनचालीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा फ्रेंड्स, डिंग डोंग सिद्धांत। चलिए हमेशा याद रहेगा फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत भाषा के उद्भव और विकास से संबंधित है, तो ये डिंग डोंग सिद्धांत है जो फ्रेंड्स आपका हिंदी भाषा के हिंदी भाषा के उद्भव और विकास से संबंधित है, याद रहेगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है फ्रेंड्स डिंग डोंग सिद्धांत, ठीक है। गाना भी आया था फ्रेंड्स, आप लोग सुनोगे मेरी वाली डिंग डोंग वाला, तो इस तरह से कुछ बिठा करके याद रखिए, ठीक है। और हिंदी गाना भी था, आप लोग को पता है। तो डिंग डोंग सिद्धांत यानी डिंग डोंग सा था, हिंदी गाना है तो हिंदी विकास से संबंधित है। तो हमेशा के लिए मेरे ख्याल से आप लोग याद रहेगा। उनचालीस का correct answer option number B हो जाएगा। चालीस नंबर सवाल को देखते हैं, भाषा का प्राथमिक रूप है, ठीक है, भाषा का प्राथमिक रूप क्या है? चालीस का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सांकेतिक हो जाएगा, ठीक है। भाषा का प्राथमिक रूप है क्या है? तो सांकेतिक इसका करेक्ट आंसर होगा। भाषा का जो प्राथमिक रूप होता है सांकेतिक भाषा ही होती है फ्रेंड्स, ठीक है। अगला सवाल इकतालीस नंबर सवाल को देखते हैं कि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान ने हिंदी को भारत संघ की कौन सी भाषा का दर्जा दिया? देखिए यही क्वेश्चन को कितना घुमा करके किस तरह से पूछा जाता है, तो किस का दिया? राजभाषा का दर्जा दिया। अब बच गया आपका फ्रेंड्स बयालीस नंबर सवाल। बयालीस नंबर सवाल को देखते हैं। बयालीस नंबर सवाल आपका है कि उत्तर प्रदेश में राजकीय कार्य में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? उत्तर प्रदेश में तो आप लोग को पता होगा हिंदी का किया जाता है। बी करेक्ट आंसर होगा बयालीस का। तैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, भारत में हिंदी के बाद सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? भारत में हिंदी के बाद सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तैंतीस का करेक्ट आंसर, तैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका बांग्ला हो जाएगा। भारत में देखा जाए तो हिंदी के बाद सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा दूसरा स्तर पर तो आपका बांग्ला है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बांग्ला। इसके बाद देखा जाए फ्रेंड्स तो तेलुगु, मराठी और तमिल आता है, ठीक है, लेकिन दूसरा स्थान पे आपका बांग्ला आता है। हिंदी भाषा की लिपि कौन है? शुरू में ही हम लोग डिस्कस कर चुके थे, देवनागरी लिपि है फ्रेंड्स। तैंतालीस चौवालीस का करेक्ट आंसर सी। पैंतालीस नंबर सवाल, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है फ्रेंड्स? देखिए क्वेश्चन इस तरह से घुमा के पूछा जाता है, देवनागरी लिपि में हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? छियालीस का वही सवाल सब है फ्रेंड्स, देवनागरी। सैंतालीस नंबर, कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? चौ सैंतालीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका अयोध्या प्रसाद खत्री ने। कविता के लिए खड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन शुरू किसने किया था? तो अयोध्या प्रसाद खत्री ने। सैंतालीस का correct answer option number D होगा। अड़तालीस नंबर सवाल को देखें, भारतीय भाषाओं को भारतीय संविधान के किस अनुसूची में शामिल किया गया है? सभी को पता है फ्रेंड्स मेरे ख्याल से। तो भारतीय भाषाओं को भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। वर्तमान में इसमें कितने मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं? तो बाईस भाषा है, ये सब याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स उनचास नंबर सवाल को देखते हैं कि हिंदी भाषा की लिपि क्या है। वही सवाल उनचास का देवनागरी। निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में बोली जाती है? ठीक है, उत्तर प्रदेश में कौन सी बोली बोली जाती है? पचास का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में करा ना, निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में? तो बंगारू, बुंदेली, हड़ौती, कनौजी। कनौजी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उत्तर प्रदेश में कनौजी बोली बोली जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स अभी हम लोग ने आपका हिंदी के उद्भव और विकास से, ठीक है, हिंदी के जो आपका भाषा है, हिंदी भाषा के उद्भव और विकास से टोटल कितना प्रश्न हम लोग देखे अभी फ्रेंड्स? तो अभी हम लोग ने टोटल पचास प्रश्न देखे हैं और जो पचास प्रश्न बचा हुआ है फ्रेंड्स इसको हम लोग कल देखेंगे, ठीक है।
इसको हम लोग कल के वीडियो में 50 प्रश्न है जो टोटल हम लोग कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आपका नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।